हेलो गाइस, तो मैं हूं श्याम और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel cook with chef Shyam. तो चलिए आज हम बनाते हैं dal makhani. Dal makhani के लिए हमें चाहिए urad dal, ब्लैक urad dal चाहिए हमें, जो कि मैं overnight soak करके रखा था और उसको हल्के से गर्म पानी में इसको हम धो लेंगे। इसको मैं पहले ऐसे ही तो नॉर्मल पानी में धोया, हल्का सा मैं इसको गर्म पानी में भी इसको धो लिया ताकि जो इसका जो मैल है, इसका जो डर्ट है वो अच्छे से निकल जाए। उसके बाद से मैंने इसको क्या किया, इसको फिर से जब गर्म पानी से निकाला, इसको ठंडे पानी में डाल के अच्छे से इसको मल करके इसको धोना है। और उसके बाद से क्या होगा, ये एकदम क्लीन हो जाएगा, एकदम क्लीन, मतलब बोले तो ये चमकने लगेगा dal. तो देखिए जैसा कि मैंने ये कर रहा हूँ, जैसा मैं इसको धो रहा हूँ रगड़ रगड़ के, ऐसे ही आपको धोना है घर पे। उसके बाद से आपको चाहिए एक हांडी, आपके पास जो भी बर्तन है वो आप ले लीजिए और उसके बाद से उसको डाल देना है हांडी में। और उसके बाद से आपको इसमें डालना है पानी। पानी आप डाल दीजिए ताकि इसको देखिए हमें कवर करना है तो एक ही बार में पानी डलेगा जितना डालना है। अब देखिए जितनी dal है उससे मैंने चार मतलब पाँच इंच मैंने ऊपर तक पानी डाला है, ये देखिए। और उसके बाद से मैं इसमें डाल दिया हल्का सा ऑयल और degi मिर्च इसमें डाल देंगे। और इसको इसमें मैंने देखिए थोड़ा सा मैंने सॉल्ट डाला है। और उसके बाद से हम इसको कर देंगे सिल्वर फॉइल से कवर। इसको सिल्वर फॉइल से हम कवर कर देंगे। आपके पास लीड है, आप लीड से कर दीजिए, लेकिन मेरे को क्या करना है, मेरे को इसको दम लगाना है, दम लगाना है इसको, वो भी तंदूर पे। अब मैं इसको ओवरनाइट तंदूर के ऊपर रख के चला गया और सुबह आया तो मेरे को ये ऐसा मिला। देखिए ये हो गया पूरा अच्छे से बॉइल्ड, ओवर कुक्ड हो गया है। अब उसके बाद से चलिए अब हम इसका बनाते हैं एक और तड़का। एक तड़का बनाएंगे। फिर से हम ले लेंगे एक वैसी ही हांडी और उसमें हम डालेंगे ऑयल। जैसे कि मैं उसमें ऑयल डाल दिया है। अब उसके बाद आपको चाहिए ginger garlic paste. आप ginger garlic paste बनाइए, उसके लिए आपको चाहिए होगा सिक्सटी परसेंट Garlic और फोर्टी परसेंट जिंजर। उसको आप अच्छे से पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद से मैं देखिए इसमें पेस्ट यूज़ कर रहा हूँ, पेस्ट मैंने इसमें डाल दिया है ginger garlic paste. अब इसको अच्छे से हम भून लेंगे, ginger garlic को अच्छे से हम भून लेंगे।
देखिए जैसे मैं भून रहा हूँ इसको, अच्छे से आप इसको भूनिए जब तक ये हल्का सा ब्राउन हो जाए, तब तक आप इसको लगातार इसको चलाते रहिए। क्या होता है कि जब हम ginger garlic paste oil में डालते हैं तो नीचे से चिपकना चालू हो जाता है, जैसे लगता है कि वो जल रहा है, लेकिन वो जलता नहीं है। आप जैसे उसमें कोई मसाले डालेंगे तो फिर से रिमूव हो जाता है। तो आप देखिए जैसे कि ये हल्का सा ब्राउन होगा, फिर हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो आप बिल्कुल इसमें पानी नहीं डालना है बीच में कि जैसे लग रहा है तो मैं उसमें पानी डाल दूँ, तो कुछ नहीं डालना है आपको। इसको आपको बस चलाना है अच्छे से, और जैसे वो चल जाएगा, जैसे वो ब्राउन होने लगेगा, वो धीरे धीरे लगना कम हो जाएगा। उसके बाद मैंने इसमें देखिए देगी मिर्च यूज़ कर रहा हूँ अपनी क्वांटिटी के हिसाब से। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से देगी मिर्च आप डालिए। उसके बाद से हमें चाहिए tomato puree. Tomato puree मैं डाल रहा हूँ। टमाटो प्यूरी आप घर पे भी बना सकते हैं। टमाटर हल्का सा ब्लांच करके उसको आप पेस्ट कीजिए और आपका टमाटो प्यूरी रेडी हो जाएगा। मैं टमाटो प्यूरी इसमें डाल रहा हूँ कैन वाली, और कैन वाली टमाटो प्यूरी डालने के बाद हम इसको करेंगे अच्छे से मिक्स और इसको छोड़ देंगे पकने के लिए। कम से कम ये भी 10 मिनट लगेगा ये टमाटो प्यूरी पकने के लिए। तो आप 10 मिनट इसको अच्छे से पकाइए जब तक इसमें से ऑयल ऊपर ना आ जाए। जब ये ऑयल ऊपर आ जाएगा, ये देखिए, फिर समझिए कि आपका जो टमाटो प्यूरी है वो पक गया है। उसके बाद से आपको बॉयल इसमें दाल डाल देनी है। बॉयल दाल डालने के बाद इसको अच्छे से करना है मिक्स और मीडियम फ्लेम पे इसको रख देना है पकने के लिए। और इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए, क्योंकि जो हमारा ginger garlic paste है, जो हमारा टमाटो प्यूरी है, वो अच्छे से हो जाए मिक्स और अच्छा सा एक टेस्ट ये दे। और देखिए इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रहा हूँ। अच्छे से मैं मिक्स करने के बाद से ये मेरे पास अभी जो, जो अभी स्टेज है इसकी, इस दाल की, अभी ये इस टाइम पे लगती है, तो इसको आप हाई फ्लेम पे ना रखें। मैं देखिए ये मेरे पास जो आज ज़्यादा क्वांटिटी में है तो मैं इसको दम पे रख देगा, हल्के फ्लेम पे तवे पे रख दूंगा और ये पकता रहेगा। और उसके बाद से जैसे ये पक जाएगा फिर हम इसको रख लेंगे। देखिए मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि कैसे इसको फिनिश किया जाता है। ये देखिए इसकी जो फिनिशिंग है वो अभी बाकी है। ये देखिए जैसे कि हमारा दाल ये पक गया है, अभी ऑलमोस्ट रेडी है। फिर मैं इसको निकाल लूँगा एक पैन में। इतना अभी नहीं हमें पूरा सेट करना है दाल को, थोड़ा सा मैं एक पोर्शन एक जने के हिसाब से मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए उसके बाद से मैं ये थोड़ा सी थिक है तो इसमें मैं हल्का सा पानी यूज़ कर रहा हूँ। और उसके बाद से इसको करेंगे अच्छे से मिक्स। फिर हम इसमें डाल देंगे बटर। बटर है बहुत ही महत्वपूर्ण इस डिश में, बटर और क्रीम।
butter डाल दिया। उसके बाद से हम इसमें डालेंगे सॉल्ट स्वादानुसार, और उसके बाद से हम इसमें डालेंगे अपने Kasuri methi, जो ड्राई अपना फेनुग्रीक पाउडर होता है, ड्राई फेनुग्रीक होता है, उसको हाथ से क्रश करके डालते हैं। उसको डालने के बाद इसको हम करेंगे मिक्स अच्छे से, एकदम अच्छे से कर लेंगे इसको मिक्स। उसके बाद से हम लास्ट में डालेंगे इसमें क्रीम, क्रीम डालेंगे और इसको फिर से कर देंगे मिक्स। और फिर हमारा आ जाएगा प्लेटिंग का टाइम। मतलब अब प्लेटिंग हो गया तो खाना भी पड़ेगा ना इसको। तो देखिए ये ही है हमारा सब्र का नतीजा कि लास्ट में हमें ये मिलता है। ऐसी dal makhani आपको खाने की मिलेगी कि आप बोलोगे वाह क्या बनाया है, खुद खुद अपने आप को बोलोगे। तो प्लीज़ आप घर पे इसको बनाइए, ट्राई कीजिए एक बार। Dal makhani में कुछ इतने मसाले या फिर इतना कुछ है नहीं, आप एक सिंपल सी रेसिपी है। लोग इसको बढ़ा चढ़ा के ये है वो है बता देते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है। आप इसको घर पे बनाइए और ट्राई कीजिए और खाइए और चार लोगों को खिलाइए, फिर बोलेंगे वो भी वाह क्या बनाया है। देखिए इसकी मैं गार्निश कर रहा हूँ अपना क्रीम और बटर और थोड़े से अपने ड्राई वाले जो अपना फेनुग्रीक पाउडर होता है उससे हम कर लेंगे गार्निश। अब हमारी रेसिपी हो गई कंप्लीट। तो अभी चलिए टेस्ट कर लेते हैं कि कैसा है हमारा ये dal makhani. तो अभी चलिए चेक कर लेते हैं। तो ये है लाजवाब, आप एक बार घर पे बनाइए और खाइए। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। Thank you so much for watching this video. और हाँ, please subscribe to my YouTube channel.